एक बार फिर से आपके kitchen में आपका ढेर सारा समय बचाने के लिए आपके लिए बेहद ही ज़्यादा important kitchen tips लेके आ गए हैं दोस्तों। आज की टिप्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important और महत्वपूर्ण है, क्योंकि शायद ये बातें आपने कभी ना सुनी होंगी ना कभी देखी होंगी। तो सबसे पहली ट्रिक है दोस्तों, आपके घर में कॉपर के लोटे ज़रूर होंगे या फिर मंदिर में बर्तन होंगे। आपको मालूम है आपकी धरती की माटी, घर की मिट्टी या फिर कोई भी मिट्टी से इसको आसानी से साफ़ किया जा सकता है। सिर्फ आपको क्या करना है, इस मिट्टी को थोड़ा सा गीला कीजिए और अच्छे से इस कॉपर के बर्तन पे ऐसे अच्छे से घिसिए। अगर आपके घर में कॉपर के लोटे हैं, प्लेट्स हैं, बर्तन हैं, बॉटल्स हैं, मंदिर में कोई मूर्ति है, आप इजीली मिट्टी को ऐसे रगड़ के अपने सारे कॉपर के बर्तन को झटपट साफ कर सकते हैं। पुराने ज़माने में हमारी दादी माँ, हमारी नानी माँ ऐसे ही कॉपर के बर्तनों को साफ़ किया करती थी। तो आज उन्होंने मुझे बताया तो मुझे लगा मुझे ये चीज़ आपसे ज़रूर शेयर करनी चाहिए। ये एकदम प्योर होता है, इसको ऐसे साफ़ करना और ऐसे अच्छे से कॉपर साफ़ हो भी जाता है। आप एंड रिज़ल्ट देख के मेस्मराइज हो जाएंगे कि कितने अच्छे से ये लोटा साफ़ हो गया है। आपके सामने देखिए कितनी अच्छे से ये मिट्टी उतर रही है। आपको अभी जल्दी हम एंड रिजल्ट दिखाएंगे इसका धोने के बाद, और आप बेहद ही ज़्यादा इंप्रेस हो जाएंगे, क्योंकि इसके लिए आपको कहीं मार्केट जाके कुछ खरीद के लाने की ज़रूरत नहीं और इजीली आपका ये लोटा साफ़ हो गया है। तो दोस्तों देखिए लगभग 10 से 15 मिनट घिसते घिसते कितना बेटर रिजल्ट मिला है हमें, और इसको फटाफट से अब वॉश करके आपको दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, वॉश करने के बाद लोटा कितना अच्छे से साफ़ हो गया है। आप भी ऐसे ही अपने लोटों को साफ़ कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं जो एप्पल्स होते हैं उनमें ऊपर वैक्स जमा होता है। हल्के से बहुत गुनगुने पानी में इसको सिर्फ 10 ही सेकंड के लिए डालें या फिर मात्र 5 सेकंड के लिए, और उसके बाद बाहर निकाल लें। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे इसका वैक्स इजीली निकल जाएगा, और अगर वैक्स कम होगा तो इजीली वॉश ऑफ हो जाएगा। आपको क्या करना है, चाकू के उल्टी साइड से इसका वैक्स उतारना है। ये हमारे शरीर के लिए हार्मफुल हो सकता है, तो इसको उतारना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा वैक्स था और कितना अच्छे से हमने निकाल लिया है। डिपेंड करता है एप्पल आपने कहाँ से लिए हैं, उनमें कितना वैक्स है, लेकिन आप चाहें तो एप्पल को ज़रूर ऐसे क्लीन कर सकते हैं। अगला गैजेट बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, इस पर ध्यान दीजिएगा। क्या आप भी ढेर सारी सब्जियां रोज़-रोज़ काट के परेशान हो गए? तो आज हम आपके लिए ले आए हैं multiple vegetable cutter and peeler. दोस्तों इसमें आप एक ही बार में ढेर सारी सब्जी काट सकते हैं, क्योंकि इसमें है पाँच पाँच स्टेनलेस स्टील ब्लेड्स। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मैंने ये बीन्स ढेर सारी इकट्ठी करी और एक ही बार में इतने सारे ब्लेड्स होने की वजह से कितनी सारी मात्रा में काट पा रहा हूँ। ये बेहद ही ज़्यादा आपका समय बचाएगी और आप अगर इरिटेट हो गए हैं सब्जियों को काटने से तो ये आपकी बेहद ही ज़्यादा मदद करेगी। इसके शार्प ब्लेड्स झटपट ही सारी सब्जी को काट देंगे और आपको इतना ईज एक्सपीरियंस महसूस होगा कि आप कहेंगे भाई वाह, ये तो मुझे अर्जेंट ज़रूरी है मेरी kitchen में। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर हमें इसे छीलना है, पिलर की तरह यूज़ करना है, तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हम इस गाजर को भी छील पा रहे हैं।
इसको दोस्तों हमने बुलबुल ऐप से ऑर्डर किया है, जो दुनिया की सबसे पहली वीडियो शॉपिंग ऐप है। दोस्तों इतना ही नहीं, छीलने के बाद ये और भी ज़्यादा मल्टी फंक्शनल के काम आ सकता है। एंड में दी हुई कुछ धार इसको शेप देने में, इसको डिज़ाइन देने में भी मदद करती हैं। दोस्तों अगर आप भी ये प्रोडक्ट ऑर्डर करना चाहते हैं तो बुलबुल ऐप को डाउनलोड कर लीजिए या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो आपको इस प्रोडक्ट तक ले जाएगा। इसको ऑर्डर करना बेहद ही ज़्यादा आसान है। आप कैश ऑन डिलीवरी या फिर कार्ड कैसे भी इसे खरीद सकते हैं। अगली ट्रिक की तरफ चले दोस्तों, आपके घर में रिमोट्स तो ज़रूर होंगे और ये बेहद ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, लेकिन अगर इन पे हाथ लगते रहें और उसके बाद हम कुछ खाएं तो वो हमारी तबीयत ख़राब भी कर सकते हैं, क्योंकि ये बेहद ही ज़्यादा अनहाइजीनिक होते हैं। तो आज हम आपको इसके ऊपर एक प्रोटेक्शन शील्ड कैसे लगाई जाए वो बता रहे हैं। ऐसी फिल्म तो शायद आपके घर में होगी ही, नहीं तो कोई पॉलीथिन या प्लास्टिक भी ले सकते हैं। हमने एक फिल्म ले ली है और उसके बाद ट्रांसपेरेंट फिल्म को रैप कर दिया है अपने टीवी के रिमोट से। अब आपको क्या करना है, इसको ऐसे अच्छे से फोल्ड कर लें और अगर आपके पास पॉलीथिन है कोई तो पॉलीथिन भी ले सकते हैं। थोड़ी हाइजीन ज़्यादा होती है इसलिए हमने ये फिल्म ली है। अच्छे से रैप करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, अगर आपके घर में हेयर ड्रायर है तो उससे इस पर हल्की सी एयर डालें। उससे क्या होगा, ये जो थोड़े से बबल्स आ रहे हैं या पॉलीथीन के ऊपर जो बबल्स देख रहे थे, ये बबल्स भी अच्छे से ख़त्म हो जाएंगे और उसके बाद आप एकदम बढ़िया लेमिनेटेड आपको टीवी का रिमोट मिल जाएगा। अगर अब आपका टीवी का रिमोट कुछ खाते पीते आपके गंदे हाथ लगते हैं तो ये रिमोट गंदा भी नहीं होगा, आप इजीली इसको वाइप ऑफ करके क्लीन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों है ना बहुत ही बेहतरीन टिप्स। मैं आपको बता दूं, टीवी के रिमोट से हमारे शरीर में बेहद ही ज़्यादा बीमारियां जाती हैं। अगर इस पर कुछ गंदगी लगी हो तो इसका खासा ख्याल रखना बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगली ट्रिक की तरफ चलें। घर में लेडीज़ आयरन रखती हैं बालों को प्रेस करने के लिए, लेकिन कभी-कभी इन पे जंग लग जाता है या फिर कुछ जर्म्स की वजह से इसका कलर फेड ऑफ होने लगता है और कुछ गंदगी लग जाती है। आप एक बाउल लीजिए, उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा और विनेगर डाल के ऐसे मिश्रण तैयार कीजिए। एक टूथब्रश लेके आप उस पर अच्छे से रब कीजिए जहां आपकी गंदगी या थोड़ा सा रस्ट आना शुरू हो चुका है इस आयरन पे। ये झटपट हट जाएगी और आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर ये बेहद ही ज़्यादा ख़राब हो गई है तो कह नहीं सकते, नहीं तो ज़्यादातर लोगों को बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट्स मिले हैं और इसका रस्ट भी इजीली वाइप ऑफ हो जाता है। अभी एक साइड से करी है, दूसरी साइड से भी करके दिखाते हैं दोस्तों, और आप देखेंगे कितनी ईजीली ये सारा मेस्मराइजिंग रिजल्ट्स हमें मिल जाते हैं। दोस्तों जब तक ये ट्रिक देख रहे हैं आप, अगली ट्रिक से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा ताकि आपके नियर एंड डियर्स तक ये सारी खूबसूरत टिप्स और Tricks पहुंच सके और वीडियो को फॉलो, पेज को फॉलो करना मत भूलिएगा। घर में लाइटर्स किसके नहीं होते और ऐसे गंदे तो सभी के हो जाते हैं, क्योंकि kitchen में कभी कुकर से सीटियाँ निकलती हैं, कभी कोई गंद गिर जाता है, कभी खाना खाते वक्त कुछ रेसिपी का कोई पार्ट गिर जाता है। लाइटर्स गंदे हो जाते हैं तो इनको वापस क्लीन करने के लिए, इनके ऊपर कोई गंदा वैक्स जमा हो गया उसे क्लीन करने के लिए आप क्या कीजिए, नेल पेंट रिमूवर को लेके अच्छे से रब कीजिए, आपका लाइटर दोबारा से शाइनिंग एकदम न्यू की तरह हो जाएगा और आप kitchen में इससे हाइजीन भी बढ़ा सकते हैं अपना। ये देखिए दोस्तों, टिश्यू और कॉटन कितना ज़्यादा गंदा हो गया था, लाइटर अच्छे से चमक गया है। अगली ट्रिक पे चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है बुलबुल ऐप का, उस पर ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। बहुत अच्छे अच्छे गैजेट्स हैं और बहुत किफ़ायती भी। क्या आपके घर में भी ऐसे टूल्स हैं जिन पे रस्ट लग जाता है? हम इनको यूज़ करते हैं घर में, लेकिन इन पे रस्ट लगने की वजह से हम परेशान होते हैं। आप क्या कीजिए, एक बाउल लीजिए और उसमें थोड़ी सिल्वर फॉयल लगाइए और थोड़ा पानी गर्म कर लीजिए।
दोबारा डालना दो बार डालना नमक।
फॉयल के अंदर आप डाल दीजिए थोड़ा सा बेकिंग सोडा, थोड़ा सा नमक।
डाल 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 डाल।
साथ ही में जो हमने एक तरफ पानी गर्म किया है उसको भी फटाफट से डाल लें।
नमक अब वो डाल।
पानी एकदम गर्म है और अब हम इसमें अपना वो टूल डाल लेंगे, कोई पाना हो लोहे का जिस पे ऊपर कोटिंग हो स्टील की, या कोई ऐसी चीज़ जो घर के औजार हो उसको इसमें डाल दें। जो भी रस्ट लगा हुआ है दोस्तों इजीली क्लीन हो जाएगा, वाइप ऑफ हो जाएगा। धीरे धीरे आप देखेंगे रस्ट कैसे छूट रहा है, इसकी वापस शाइन आ रही है। अब हम इसकी साइड को रोटेट करेंगे ताकि ये पूरा अच्छी तरीके से हर तरफ से इसका रस्ट हट जाए। और आप देखेंगे इसके ऊपर जो भी गंदगी, गंदी वैक्स, कोई भी रस्टी सा सब्सटेंस या कुछ ऐसा आ रहा हो जो इसको ख़राब करना शुरू करने वाला है, उससे आप अपने इस टूल को ईजीली बचा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आप इसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए। मैं चलता हूँ। आप जाने से पहले वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे पेज को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वो आपके लिए बहुत मददगारी है, ज़रूर देखिएगा।